गुरु गोविंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी जो कि दिल्ली में है, इसका MBBS प्लस BDS का BHMS, BUMS और BMS और बीएससी नर्सिंग, इनमें जो 2021 में एडमिशन होने हैं उसकी काउंसलिंग के Registration का नोटिफिकेशन रिलीज़ कर दिया गया है। एग्ज़ाम के बाद दोबारा से, एग्ज़ाम के पहले एक बार ये रिलीज़ हुआ था, लेकिन उसके बाद दोबारा से इसका नोटिफिकेशन आ गया है। जो नोटिफिकेशन है वो आप I P U dot A C dot in slash admission two thousand twenty one notice dot P H P इस लिंक पर आप विजिट करके इजीली नोटिफिकेशन देख सकते हैं। नोटिफिकेशन डेटेड है थर्ड दिसंबर 2021 की। इस पर जब आप क्लिक करते हैं तो जो नया नोटिफिकेशन है वो डाउनलोड होके आता है। क्या है नोटिफिकेशन वो हम बताएंगे आपको कंप्लीट इस वीडियो में। सात तारीख से Registration शुरू होगा, अभी Registration स्टार्ट नहीं हुआ है। सात तारीख से पहले छः तारीख को नोटिफिकेशन आएगा। कौन कौन रजिस्टर कर सकते हैं वो भी बताएंगे इस छोटे से वीडियो में। आप Medica Wing के साथ बने रहिए। चैनल पहली बार विजिट कर रहे हैं, अभी तक आपने इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए ताकि फ्यूचर के अपडेट्स आपको नॉन स्टॉप मिलते रहेंगे। Hello and grand welcome to all of you again on your favourite NEET informative channel Medica Wing. This is Amit and you are watching Medica Wings YouTube channel. Guys, Indraprastha University New Delhi का, जो कि Medica Wing पहले से ही इतनी सारी क्वेरीज हमारे पास आई थी, हम लोगों ने बोला था कि नोटिफिकेशन आएगा क्योंकि रिजल्ट के बाद नॉर्मली नोटिफिकेशन ओपन होता है, राइट, और चांसेस दिए जाते हैं ऐसे कैंडिडेट्स को जो IPU में Registration करना चाहते हैं स्टेट काउंसलिंग के लिए। ये Registration सिर्फ उन स्टूडेंट्स के लिए है जिन्होंने इलेवन ट्वेल्थ दिल्ली से किया है, राइट। और ये नोटिफिकेशन जो तीन तारीख को रिलीज हुआ है, इसके हिसाब से ऑनलाइन Registration जो है वो स्टार्ट होगा seven twelve two thousand twenty one two P M, यानी दो बजे से सात दिसंबर 2021 को ये स्टार्ट होगा। जिन कोर्सेज के एडमिशन के लिए ये Registration होगा वो है MBBS, BMS, BHMS और बीएससी नर्सिंग के लिए। Only for unmarried female candidates, BSc nursing के लिए जो कैंडिडेट्स होंगे वो सिर्फ अनमैरिड फीमेल कैंडिडेट्स के लिए है। कोड है वन वन फाइव। MBBS, BMS और BHMS में नीट के थ्रू ही होगा, यानी नीट जिन्होंने क्वालिफाई किया है, राइट, वो Registration कर सकते हैं। अब जब ये पोस्ट हम लोगों ने यूट्यूब पर अपलोड किया तो उसके बाद पोस्ट में कई सारे कमेंट्स आए कि नया Registration नहीं कर सकते या फिर ये रिजर्व कैटेगरी के लिए है। गाइज ऐसा नहीं है, न्यू Registration अलाउड होगा, न्यू फीस पेमेंट अलाउड होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन रिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट का होगा, ऑनलाइन अपलोड करना पड़ेगा। डिटेल्ड में जो नोटिफिकेशन है वो सिक्स दिसंबर को अपलोड किया जाएगा इसी वेबसाइट पर I P U dot A C dot in पर। और उसके बाद क्या डेट्स होंगी, फाइनल डेट्स क्या होंगी, लास्ट Registration कब होगा, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट अपलोड करने पड़ेंगे, पूरा प्रोसेस क्या होगा, न्यू Registration आप करेंगे तो कितनी फीस देनी पड़ेगी, ये कंप्लीट डिटेल अवेलेबल होगी IPU के जो नोटिफिकेशन का वेबसाइट का पैनल है वहां पर सिक्स दिसंबर को, राइट। सात दिसंबर से ये ऑनलाइन, अ, जो एडमिशन प्रोसेस है Registration प्रोसेस है काउंसलिंग के लिए। IPU का दिल्ली के स्टेट के इलेवन ट्वेल्थ जिन्होंने दिल्ली से किया है उन स्टूडेंट्स के लिए है, राइट, बाकी किसी स्टूडेंट के लिए नहीं है। ACMS army college of medical science में जो लोग अप्लाई करना चाहते हैं, जिनका डिफेंस का बैकग्राउंड है, वो इस नोटिफिकेशंस का वेट कर सकते हैं। यहाँ पर कंप्लीट डिटेल उनके बारे में भी दी, दी जाएगी जो बाहर के रहने वाले हैं, यानी दिल्ली से बाहर के हैं लेकिन आर्मी बैकग्राउंड से हैं और अप्लाई करना चाहते हैं army college of medical science में, वो भी अप्लाई कर पाएंगे। डिटेल का नोटिफिकेशन सिक्स दिसंबर को आएगा। जैसे ही आएगा Medica Wing की ओर से कंप्लीट डिटेल वीडियो, डेट कब है, कौन सी लास्ट डेट है, डॉक्यूमेंट क्या क्या लगेंगे, ऑनलाइन आपको अप्लाई करना पड़ेगा तो क्या ऑनलाइन सबमिट करना पड़ेगा डॉक्यूमेंट, क्या फिजिकली डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, कंप्लीट डिटेल हम लोग पोस्ट करेंगे सिक्स दिसंबर को। तब तक के लिए आप Medica Wing के साथ बने रहिए। चैनल अगर आप सब्सक्राइब नहीं किए अभी तक इसको जरूर कर दीजिए। कंटेंट पसंद आता है तो इसको लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर कीजिए दोस्तों के साथ। बने रहिए Medica Wing के साथ। Thank you for watching Medica Wing. Thanks a lot.